नमस्कार, मैं वैद्य Anuradha Sardey. प्रेग्नेंट वुमन की केयर हम प्रेगनेंसी पीरियड में लेते हैं, उसके फ़ायदे बेबी को उसके लाइफ टाइम में मिलते हैं। आज हम उसी के बारे में जानेंगे। सभी माता-पिता ये चाहते हैं कि उनके बच्चे सुंदर हो, बुद्धिमान हो, सभी अच्छे गुणों से संपन्न हो, इसलिए पहले से तैयारी करना बहुत ज़रूरी है। प्रेग्नेंट वुमन के डाइट पर हम ध्यान देते हैं तो ये अच्छे गुण हमें बच्चों में ज़रूर मिलते हैं। वैसे ही नॉर्मल डिलीवरी हो इसलिए भी प्रेग्नेंट वुमन का डाइट उन्हें मदद करता है। प्रेग्नेंट वुमन ने प्रत्येक महीने में क्या डाइट रूल्स फॉलो करने चाहिए ये मैंने मेरे वीडियोस में बताया है। और प्रेग्नेंट वुमन ने अपने डाइट में कुछ स्पेशल चीज़ें रोज़ करनी चाहिए जो उन्हें बहुत बेनिफिट्स देती है। वो चीज़ें हैं घी। घी हम पूर्वापार हमारे आहार में लेते हैं। घी खाने से हमारा बल बढ़ता है, मतलब हम स्ट्रांग बनते हैं। हमारी कांति अच्छी बनती है, मतलब हम खूबसूरत बनते हैं। हमारी आवाज़ अच्छी बनती है। हमारी त्वचा मतलब स्किन मुलायम और सुंदर बनती है। नेत्र, घी ये नेत्र है, मतलब घी खाने से आंखें स्ट्रांग बनती है। आजकल छोटे बच्चों में चश्मा लगने का प्रमाण बहुत बढ़ गया है। बच्चों की आंखें स्ट्रांग बने इसलिए भी प्रेग्नेंट वुमन ने घी खाना बहुत ज़रूरी है। मेध्य, बुद्धि ये तीन प्रकार की होती है, धी, धृति और स्मृति। धी मतलब हमें कुछ भी चीज़ जल्दी समझती है, हमारी ग्रास्पिंग पावर बढ़ती है। हम ये देखते हैं कि कोई सब्जेक्ट कोई बच्चों को जल्दी समझ में आ जाता है, लेकिन कोई कोई बच्चों को समझता नहीं या लेट समझता है। धृति, जो समझा है वो उनके मन में रहता है, मतलब समझी हुई चीज़ें स्टोर हो जाती है। स्मृति, स्मृति मतलब याद आना, मतलब जो पहले समझ आया है वो ज़रूरत हो तब फिर से याद आना, मतलब मेमोरी स्ट्रांग होना। ये तीनों प्रकार की बुद्धि ये घृत सेवन से मतलब घी खाने से बढ़ती है। अग्निवर्धक, घी खाने से अग्नि प्रदीप्त होता है, मतलब भूख अच्छे से लगती है। प्रेग्नेंट लेडीज़ को कभी-कभी भूख ना लगने की शिकायत होती है। घी आने से उन्हें भूख भी लगती है और खाया हुआ खाना डाइजेस्ट भी होता है, तो बच्चों का अच्छा पोषण होता है। दूध का दही बनाकर उससे मक्खन निकालकर उसे गर्म करके जो घी बनता है, इस घी के ये गुण है। क्योंकि बहुत से घी जो कंपनी के मिलते हैं वो मिल्क फैट से बनते हैं और ये हम सभी जानते हैं कि गोघृत मतलब गाय के दूध से बना हुआ घी ये आयुर्वेद में सर्वश्रेष्ठ माना है। और गाय हमेशा वशिंड वाली मतलब गिर जैसी हो, जर्सी नहीं।
तेल। दूसरी प्रेग्नेंट वुमन ने जो चीज़ खानी है वो है तेल। हमारे शरीर में त्रिदोष है, वात, पित्त और कफ। इन तीनों दोषों में सबसे इम्पोर्टेंट दोष है वात दोष, क्योंकि हम जो रोज़ सब काम करते हैं उन्हें वात दोष ही गति देता है। प्रेगनेंसी के पूरे नौ महीने ये अच्छे से पूरे हो और बेबी की हेल्थ अच्छी रहे, इसलिए माँ के शरीर में वात दोष का कंट्रोल में रहना ज़रूरी है। प्रेगनेंसी के नौ महीने पूरे होने के बाद पेन शुरू हो जाते हैं और उस वक्त माँ की नॉर्मल डिलीवरी होती है। ये सभी करवाने वाला वात दोष ही है। और हम ये जानते हैं कि वात दोष का शमन करने वाला श्रेष्ठ द्रव्य है तेल। ये तेल हमेशा तिल तेल होता है। ये तेल से हम अभ्यंग करेंगे और खाने में भी इसका प्रयोग करना है। अभ्यंग, प्रेग्नेंट वुमन ने रोज़ तेल अभ्यंग मतलब मसाज ज़रूर करना चाहिए, लेकिन ये अभ्यंग हल्के हल्के से करे, जिसमें ज़्यादा प्रेशर देकर नहीं करना है। स्पेशली पेट, पीठ और पैर, इन्हें अभ्यंग ज़रूर करें। इससे ये अवयव मृदु रहते हैं और नॉर्मल डिलीवरी होने में ये मदद करता है। तेल सेवन और नौ महीने रोज़ खाने में भी तेल का उपयोग करना बहुत ज़रूरी है। ये तेल सब्जी दाल बनाते हैं वो भी है, लेकिन उसके सिवाय खाने में ऊपर से तेल लेना बहुत ज़रूरी है। रोज़ दोनों बार खाना खाते समय ऊपर से एक या दो चम्मच तेल सब्जी में डालें या चटनी के साथ लें। ये तेल कच्ची घानी का और कोल्ड प्रेस वाला हो तो अधिक अच्छा है। इससे शरीर में वात दोष का शमन होता है और पूरे नौ महीने बेबी की अच्छी ग्रोथ होने में मदद मिलती है। नौ महीने पूरे होने के बाद डिलीवरी के समय पेन तो होता है, लेकिन नॉर्मल डिलीवरी होने में मदद ज़रूर मिलती है। इसलिए माँ और बेबी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए और नॉर्मल डिलीवरी होने में मदद मिले, इसलिए रोज़ प्रेग्नेंट वुमन ने डाइट में घी और तेल का प्रयोग करना ज़रूरी है। इस प्रकार आप प्रेग्नेंट वुमन की केयर ज़रूर करें ताकि माँ और बेबी दोनों को बेनिफिट्स मिले। Thank you.